ये दोनों जो Power bank module देख रहे हैं, इसमें से आपको कौन सा Power bank module लेना चाहिए और कौन सा नहीं लेना चाहिए, आज इसी के बारे में हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये दोनों मॉड्यूल में हम इसका सेम सेम बता दे रहे हैं कि इस दोनों मॉड्यूल में देख सकते हैं टू आर टू का इंडक्टर लगा हुआ है। देख सकते हैं यहाँ पे टू आर टू का इंडक्टर दोनों मॉड्यूल्स में लगा हुआ है, टू आर टू का इंडक्टर। तो इसका इंडक्टर तो सेम है, by the way I C same नहीं है इसकी। ये जो मेन आईसी है जो थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट को 5 वोल्ट में कन्वर्ट करती है वो सेम नहीं है फ्रेंड्स। और बाय द वे इसमें डिस्प्ले है और भी ये प्रोफेशनल लुक देता है और आपको ये हंड्रेड परसेंट तक का सारा इंडिकेट करता है कितना परसेंट बैटरी चार्ज है। इसमें फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट है और five volt two point four ampere भी इस ये देता है। और ये केवल 5 volt 2 एम्पियर आपको आउटपुट में देगा। बाय द वे ये जितना बैटरी पैक चार्ज करेगा उतना ही बैटरी पैक ये भी चार्ज करेगा। ये ओनली टाइप सी में आता है और ये सारे चार्जर से चार्ज हो सकता है, मतलब आईफोन के भी चार्जर से और ये फिर टाइप सी से और टाइप ए से भी। और देख सकते हैं ये अच्छे से बहुत ही बढ़िया मॉड्यूल है ये भी फ्रेंड्स। और इन मॉड्यूल को आपको ख़रीदना है तो ये देख सकते हैं ये मुझे एक सौ बीस रुपये का ऑफलाइन मार्केट में मिला और ये दो सौ बीस रुपये का। तो दोनों मॉड्यूल अच्छे हैं, दोनों में से आप कोई भी मॉड्यूल ख़रीद सकते हैं। अगर आपको Power bank अच्छा बनाना है तो आप इस मॉड्यूल को ख़रीद सकते हैं। अगर आपको बैटरी पैक चार्ज करना है ओनली तो ये मॉड्यूल बहुत ही बढ़िया है क्योंकि ये छोटा भी है और ये बहुत ही ज़्यादा पावर बैटरी पैक को चार्ज करता है। और तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ऐसे वीडियोज़ के लिए। धन्यवाद।